लेह दौरे के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से की मुलाकात। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कई विषयों पर हुई बातचीत। माना जा रहा है कि PM Modi ने भारत चीन के बीच मौजूदा स्थिति को लेकर राष्ट्रपति को दी है जानकारी। प्रतिबंधित संगठन सिख फॉर जस्टिस की 40 वेबसाइट पर सरकार ने लगाई रोक। गैरकानूनी गतिविधियां अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के तहत गैरकानूनी संगठन सिख फॉर जस्टिस के समर्थकों को पंजीकृत करने के लिए चलाया था अभियान। गृह मंत्रालय की सिफारिश पर इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने इसकी 40 वेबसाइट रोकने का आदेश दिया है। Punjab में नहीं थम रही केंद्र के कृषि संबंधित तीन अध्यादेशों पर सियासी बयानबाजी। सुखबीर सिंह बादल ने मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह पर साधा निशाना, कहा कैप्टन अमरिंदर सिंह साल 2017 में इस तरह का अध्यादेश कर चुके हैं पास। सुखबीर बादल ने कहा अकाली दल किसानों के साथ खड़ा है। कैप्टन ने कहा था अकाली दल को सिर्फ कुर्सी प्यारी है। बरगाड़ी बेअदबी मामले में गांव बुर्ज जवाहर सिंह वाला गुरुद्वारे से श्री गुरु ग्रंथ साहिब के स्वरूप चोरी होने के मामले में जांच में आई तेजी। एसआईटी की ओर से डेरा प्रेमियों की गिरफ्तारी के बाद पुलिस आरोपियों को निशानदेही के लिए कोटकपूरा के डेरे के नाम चर्च घर लेकर आई। मानसा जिले के गांव गागोवाल में रजवाहे में पड़ी दरार से स्थानीय लोग हुए फिक्रमंद। रजवाहे में पानी का बहाव तेज होने की वजह से लगातार बढ़ रही है दरार। नहरी विभाग ने नहीं ली है सुध। Punjab में विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में परीक्षा रद्द करने का आदेश जारी। विद्यार्थियों को पिछले साल की परीक्षा परिणाम के आधार पर किया जाएगा प्रमोट। कोरोना के बढ़ते मामलों की वजह से Punjab सरकार ने लिया है विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में परीक्षा रद्द करने का फैसला। Punjab में नहीं थम रहा है कोरोना वायरस का कहर। लुधियाना सेंट्रल जेल में भी कोरोना की एंट्री। लुधियाना सेंट्रल जेल में 26 कैदियों में कोरोना पॉजिटिव, जेल विभाग में मचा हड़कंप। देश में लगातार बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले। देश में छह लाख तिहत्तर हजार एक सौ पैंसठ कोरोना के संक्रमित मरीज, अब तक चार लाख नौ हजार बयासी कोरोना मरीज ठीक। कोरोना का रिकवरी रेट हुआ साठ दशमलव सतहत्तर फीसदी। वंदे भारत मिशन के तहत एयर इंडिया भारत और यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका के बीच 11 जुलाई से 19 जुलाई तक 36 फ्लाइट चलाएगा। नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने बताया, शनिवार को हमने पचहत्तर हजार का आंकड़ा पार किया, जो घरेलू यात्रियों की संख्या में धीमी और स्थिर वृद्धि का संकेत है। हिमाचल प्रदेश में तेज बारिश और तेज हवाओं ने धर्मशाला में किया बड़ा नुकसान, कई पेड़ उखड़ गए, बोर्ड उड़ गए।